किसान भाइयों, अगर afim में चिरा सही नहीं लगाते हैं या हम कुछ गलती कर देते हैं तो हमारी पैदावार जो है बहुत कम निकलती है। तो किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल agriculture news में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि afim में चिरा कैसे लगाते हैं और हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो आप वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहे और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि खेतीबाड़ी और मंडी भाव नई तकनीक से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी आपको समय पर मिलती रहे।
किसान भाइयों, अगर आप भी afim ki kheti करते हो तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद सिद्ध होगा। किसान भाइयों, हमें उन्हीं डोडों के चीरा लगाना चाहिए जो डोडे पूरी तरह से पक चुके हो, यानी कि वो चीरा लगाने के लिए पूरी तरह से तैयार हो। तो किसान भाइयों, हम उन्हें कैसे पहचानें? तो जो डोडे काले पड़ रहे होते हैं, जिनके काली मस्सी आ रही होती हैं या छोटी छोटी काली बिंदियाँ लग रही होती हैं और जो दबाने से कठोर लगते हो, मतलब कठोर प्रवृत्ति के डोडे होते हैं, उन्हीं के हमें चीरा लगाना चाहिए, क्योंकि किसान भाइयों वो डोडे पूरी तरह से पक चुके होते हैं। जो डोडे काले होते हैं और पूरी तरह से कठोर होते हैं, उन डोडों के हमें चीरा लगा देना चाहिए, क्योंकि अगर वो डोडे अगर छूट जाए तो किसान भाइयों जो उनका दूध रहता है वो एक एक दो चीर में ही सूख जाता है, यानी कि एक दो चीरा लगाने के बाद उनमें दूध नहीं आता है। किसान भाइयों, दूसरी बात, जब हम चीरा लगाते हैं तो हम डोडे को पकड़ते हैं, तो आप ये वीडियो में देख सकते हो, ये ऊपर जो ढक्कन रहता है इसको हमें हल्के हाथों से पकड़ना चाहिए, क्योंकि अगर ये टूट जाता है तो फिर हमें थोड़ा सा कम दूध हमको afim के डोडे में देखने को मिलेगा। यानी कि अगर ये थोड़ा सा भी टूट जाता है तो जो चीरा लगाते हैं उसमें थोड़ा सा कम दूध आएगा। और किसान भाइयों, एक बात का हमें महत्वपूर्ण ध्यान रखना पड़ता है कि जो हम चीरा लगा रहे हैं वह हमें ज़्यादा न तो हल्का लगाना है और न ज़्यादा गहरा लगाना है, यानी कि हमें मीडियम साइज़ में जो चीरा लगाना है। किसान भाइयों, ज़्यादा गहरा लग जाने से जो इसमें पोस्ता होते हैं वह बाहर आ जाते हैं सूखने के बाद, और जब हम गहरा चीरा लगा देते हैं तो फिर जो दूध होता है वह afim के जो डोडा होता है उसके अंदर समा जाता है और दूध बाहर नहीं निकलता है, जिसके कारण हमारी पैदावार में काफ़ी ज़्यादा नुकसान देखने को मिलता है। और किसान भाइयों, अगर चीरा ज़्यादा गहरा लगा दिया तो हमें दूध बहुत कम देखने को मिलेगा, इसलिए हमें ज़्यादा गहरा नहीं लगाना है और न ज़्यादा हल्का लगाना है, हमें मीडियम साइज़ में जो चीरा लगाना चाहिए। और किसान भाइयों, जो हम चीरा लगाते हैं वह हमें न तो ज़्यादा लंबा लगाना चाहिए और न ज़्यादा छोटा लगाना चाहिए। चीरा ज़्यादा लंबा लगाने से जो ये ऊपर की ढक्कन होता है इसमें दूध चला जाता है। इसको afim को सुबह लेते समय जो हम afim लेते हैं तो उस समय यह जो दूध होता है वह इस ऊपर वाले ढक्कन में चला जाता है। आप वीडियो में देख सकते हो इस इस ढक्कन में दूध चला जाता है, इसलिए हमें चीरा ज़्यादा लंबा नहीं लगाना चाहिए। और किसान भाइयों, हल्का चीरा लगाने से जो सुबह हम afim लेते हैं उस समय सारा दूध बाहर नहीं निकलता है। हल्का चीरा लगाने से सारा दूध बाहर नहीं निकलता है, इसलिए दूध कम आता है। तो किसान भाइयों, आप अगर लकड़ी के नुक्खे से चीरा लगाते हैं तो वह फिक्स नुक्का आता है, उससे न तो ज़्यादा हल्का लगता है और न ज़्यादा गहरा लगता है। तो आप लकड़ी के नुक्खे से चीरा लगाए तो आपके लिए अच्छा होगा। और किसान भाइयों, ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और afim में फुटाव और स्प्रे के लिए हमारे चैनल पर जाए, उसमें आपको वीडियो मिल जाएगी। तो किसान भाइयों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान, जय किसान।